उद्धारन 4 यदि 510 theta is equal to 4 हो तो 5sin theta minus 3 cos theta upon sin theta plus 2 cos theta का मान ग्याद कीजिए इस प्रश्ण में हमको दिया है 510 theta is equal to 4 और इसमें हमको 5sin theta minus 3 cos theta बटा sin theta plus 2 cos theta का मान ग्याद करना है तो हमें दिया है यहां और जो दिया है उसके उसकी सहायता से उसके मदद से हम मान ग्याद करेंगे तो यहां हमारे पास है 510 theta बरावर है 4 हम इसको और थोड़ा सरल करें तो हमें पता चल जायाएगा कि कौन सा अनुपात दिया है तो यह हम लिख सकते हैं कि 10 theta बरावर 4 बटा 5 तो हम यह जान सके कि यहां पर 10 theta 4 बटा 5 दिया है एक अनुपात हमको दिया हुआ है और जो ग्याद करना है वो हम देख लें अब ग्याद करना है तो जिसका मान हमको ग्याद करना है वो हम देखते हैं और इसके लिए हम क्या क्या चीजों की हमें आवशक्ता होगी उसके अनुपात हम काम करेंगे 5 sin theta minus 3 cos theta beta sin theta plus 2 cos theta तो इसका मान हमको ग्याद करना है तो यदि sin theta का मान मालूम रहता है cos theta का मान मालूम रहता तो इसमें हम रख लेते और मान ग्याद कर लेते लेकिन हमको दिया है यहाँ पर 10 theta का मान तो हम यह सोचें कि sin theta को हम 10 theta की रूप में कैसे लिख सकते हैं तो हमें इसी से इसी की मदद से 10 theta लाना होगा और 10 theta का मान फिर रखकर इस के मान की हमको गढ़ना करनी होगी तो हम यहीं से फिर लेके चलते हैं अब 5 sin theta minus 3 cos theta beta sin theta plus 2 cos theta इसमें हम सोंचते हैं कि यदि हम sin theta को cos theta से भाग कर देते हैं तो यह 10 theta बन जाएगा ऐसे ही हर में भी sin theta जो है sin theta को हम cos theta से भाग करेंगे तो 10 theta बन जाएगा और cos theta से इसको भाग करेंगे तो यह cos theta एक हो जाएगा यह cos theta भी एक हो जाएगा कट कर तो हम अंश और हर में यहाँ भाग कर लेते हैं अंश और हर में कॉस थीटा का भाग करने पर अब यह कैसे लिखा जाएगा तो यह हो जाएगा इस रूप में बराबर करके हम लिखें इसको अब 5 फाइब रहेगा साइन थीटा बटा कॉस थीटा हो जाएगा 5 साइन थीटा बटा कॉस थीटा यह हो गया और ऐसे ही इसको हम लिख लेंगे 3 कॉस थीटा बटा कॉस थीटा और पूरे का बटा यह हम पराबर कचीन लगा लें तो यह हो जाएगा साइन नीचे भी हमको भाग करना है कॉस थीटा से तो sin theta बटा cos theta यहाँ पर भी हो जायगा यह फिर plus है और 2 cos theta बटा फिर cos theta हमने यहाँ पर अंश और हर में cos theta से भाग किया है और इसे हम सरलिक रिद करके लिखेंगे तो जब हम इसको सरलिक रिद करेंगे तो यह हो जाएगा 5 और sin theta बटा cos theta उसको हम लिख लेंगे यह 10 theta 5 10 theta हो गया और cos theta बटा cos theta था तो कट जाएगा और यहाँ पर आजाएगा 3 इसका बटा हो जाएगा यह होगा sin theta बटा cos theta यहाँ पर भी 10 theta हो जाएगा यह और प्लस cos theta upon cos theta हो गया तो फिर यहाँ पर बज गया 2 अब ये हम जो मान जानते हैं उस रूप में आ गया चुमकि हमको मान मालूम है 10 theta का और 10 theta के रूप में आ गया तो हम 10 theta का मान इहां रख सकते हैं तो 10 theta हमको कितना दिया है चुमकि 10 theta बराबर 4 बटा 5 ये हमको दिया है तो अब हम ये मान रखेंगे इसमें तो मान रखने पर 5 10 theta की जगा में हम रखेंगे 4 बटा 5 रिन तीन बटा 10 theta का फिर नीचे भी मान रखेंगे 4 बटा 5 और धन 2 उपर देखिए अब ये 5 और 5 कट जाएगा तो 5 और 5 कटा तो उपर आया 4 बचा 4 रिन 3 तो इसको हम लिख लेते हैं 4 रिन 3 बटा ये हम नीचे में एक भिन्द में है और एक पुनांक में 4 बटा 5 धन 2 तो इसका हमको लगुत्तम लेना पड़ेगा तो यहाँ पर दो के नीचे में कुछ नहीं है तो हम मान के चलेंगे एक तो हम लगुत्तम लेंगे 5 और एक का तो 5 और एक का लगुत्तम आयेगा 5 ये 5 हो गया फिर 5 से इस 5 को भाग किया एक आया एक का गुना 4 से किया 4 एक कम 4 हुआ ये बीच में धन्चिन है ये धन्चिन लगा दिये एक से इस 5 को भाग किया एक पाच बार में जाएगा पाच का गुना दो से हो जाएगा तो पाच दुनी 10 तो अब ये हो गया 4 रिन तीन हो गया एक और 4 धन 10 हो गया 14 14 बटा 5 ये संख्या उलट जाएगी हम ये जानते हैं कि जब एक बटा A upon B ऐसा होता है तो उसको हम लिख देते हैं B upon A इसलिए इसको हम लिख देंगे 5 बटा 14 और यही हमारा उत्तर होगा कि जो हम बाई तरफ लिख रहे थे जो मान हमारे पास था कि 5 sin theta माईनस 3 cos theta बटा sin theta plus 2 cos theta बराबर 5 बटा 14 इसका मान ग्याद करना था और यह मान हमको मिल गया 5 बटा 14 यही हमारा उत्तर है